हलो फ्रेंड्स आप सब कैसे हो आई होप आप लोग सब ठीक होंगे आपको मैं अपने वीडियों बहुत कुछ बताई हूँ आज मैं आपके लिए देखिए ये अस्टावेरी का काप होल्डर लाई हूँ जो की देखने में बहुत ही प्यारा है आप एक बाप बनाओ और रख तो हम क्या कर रहे हैं अब स्टार्ट करते हैं लाएं बनाना स्टाट करते हैं कि कैसे इसको बनाते हैं रेडियों तो इसके लिए मैं सबसे पहले वाइट कलर का उन लूँगी ये मेड़ाmaon three ply का है और नव नंबर गया है यह देखिए अगर यह थोड़ा और चार प्लाई का उन होगा तो और इसoda बढ़ा बन जायेगा आपको इतना मैं अगर इसीसाइज का उन रहेगा तो फिर आपको थोड़ा यह जो रॉंट है मैं चार रॉंड की हूं तो आप पाच Ama कर सकते हैं छे रौंड कर सकते हैं तो उससे आपको और थोड़ा सा बड़ा होगा तो आप जल्दी से स्टार्ट करो कि कैसे बनाना है ठीक है तो आप ध्यान से देखो कि मैं कैसे बना रहे हूं तो प्लीज आप जल्दी से मेरा वीडियो लाइक कर दें सेर कर दें और सब्सक्राइब कर दें क्योंकि सब्सक्राइब करने में कोई पैसा नहीं लगता है नहीं लाइक करने में कोई पैसा लगता है तो आप जल्दी मेरा वीडियो लाइक कर कर दें तो देखिए इसके लिए मैं सबसे पर ले क्या कर रहे हूं मैं चेन लोंगी पांच चेन लोंगी कि सरकल बनाने के लिए ठीक है पांच चेन लेने के बाद मैं इसमें ऐसे जॉइंट कर दूंगी कि यह देखिए यह जो सुरू का चेन है उसमें मैं यह देखिए ऐसे यह डालूंगी और इसको सरकल बना दूंगी कि इसलिए पस्टिच करते हुए यह सरकल बन गया अब यह जो सरकल बना है इसी में मैं हाप डबल कुरूसिया करूंगी सबसे पहले मैं दो चेन लोंगी एक दो दो चेन लोंगी फिर उसके बाद मैं हाप डबल कुरूसिया करूंगी वो टेन टाइम करूंगी हाप डबल कुरूसिया यह एक मेरा चेन जो दो मैं चेन दी वो हो गया और एक यह हो गया दो हो गया और इसमें टोटल मैं टेन टाइम करूंगी हाप डबल कुरोशिया करना मैंने सिखाया आपको अलग वीडियो में आप देख सकते हैं यह होता है कि ऐसे लिया और यहां डाला और फिर उसके बाद हीर धागे को फसाते हुए निकालेंगे और फिर ये तीनों जो है फंदे उसको एक ही साथ मैं ऐसे गिरा दूँगी इसको बोलते हैं हाँ डबल कुरूचिया ठीक है तो मैं इसको पूरा टेन टाइम करके दिखाती हूं आपको यह देखे मैं टेन टाइम इसको कर दी और यह तो मैंने चेन लिया था इसमें मैं स्लिप अस्टिच करते हुए मैं इसको जॉइंट कर दूँगे यह जॉइंट हो गया अब इसी में मैं दो चेन लोंगे एक दो और फिर इसी वाले चेन में मैं यह देखिया फिर से एक हाप कुरूचिया हाप डबल कुरूचिया करेंगे कि तो यह 2 हो गया एक में ही दो हो गया ठीक है यह थोड़ा सा कभी-कभी धागा भसने लगता है थेकर तो यह मैंने दो इसी में किया अब यह वाला जो चेन है यह वाला चेन यह देखिए यह वाला चेन है उसमें भी मैं दो बार करमगी एक बार दो बार इसमें भी दो टाइम किया इसमें भी दो टाइम किया ठीक है? तो जितना ये चेन है उसमें दो दो बार मैं हापडवल 크ूस या करंगी पूरे राउंड में मैं हाप डबल कुरोसिया करेंगी दो बार इसमें भी किया दो बार इसमें दो बार इसमें दो बार देखिए ये वाला भी चेन है इसमें भी मैं दो बार करेंगे तो हमें पूरे राउंड में एक चेन में दो बार करना है हाप डबल कुरोसिया ठीक है मैं पूरा करके दिखाते हूं यह देखे मेरा यह टोटल 20 टाइम हो गया अब इसको मैं फिर जैसे मैंने नीचे किया था वैसे ही मैं इसको चेन को ऐसे जोड़ते हुए इसको जोड़ते हुए स्लिप स्टिच कर दूँगे यह ऐसे जोड़ गया ठीक है तो यह नीचे मैंने 10 किया था और यह 20 हुआ क्यूंकि हर में मैंने दो दो किया था ठीक है अब फिर से यहां पर मैं दो चेन लोगी दो चेन लेने के बाद फिर से इस वाले में मैं एक हाप डवल कुरूसिया यह हाप डवल कुरूसिया हो गया फिर इसके बगल वाले में बगल वाले चेन में मैं एक करूंगी ठीक है फिर उसके बाद वाले में दो करूंगी तो इस रोंड में क्या होगा कि एक में एक करना है फिर एक में दो करना मतलब एक छोड़ छोड़के हम दो डवल कुरूसिय करते जाएंगे जैसे यह देखे इसमें मैं 2 की फिर एक की फिर दो की फिर यहां पे एक करूंगे जब आप बनाओंगे तो आपको अरहम से समझ में कर जाएगा फिर देखिए इसमें मैं दो करूंगे दो हाप डबल कुरूज है ठीक है यह देखिए क्या हुआ यहाँ पे दो एक दो एक दो ठीक है तो यह ऐसे ही पूरा रौंड मैं बना रहे हूँ हुआ यह देखिए यह मेरा 30 टाइम हो गया ठीक है अभी यहाँ पे मैंने जॉइन किया हैं फिर उसके बाद फिर मैं दो चेन लोगी तो चेन लेने के बाद फिर इसी में फिर से नीचेदे से मैंने किया था वैसे इस रो में करूंगी सिर्फ इस रो में क्या करना है हमें कि नीचे हमने एक छोड़के और दो किया था फिर एक चोड़के दो किया था अब यहां पर क्या करना है हमें दो छोड़ना ठीका देखें यहां पर मैंने दो किया फिर एक किया फिर यहां पर भी मैं एक करूंगे एक हाप डवल कुरूसिया ठीक है मतलब दो हाप डवल कुरूसिया एक एक चेन में हुआ फिर उसके बाद जहां पर मैंने दो किया था वहीं पर फिर से मैं दो करूंगे अगर आपको रौंड बढ़ाना है तो वैसे ही आप अगले रौंड में कर सकते हैं कि यह दो मैंने छोड़ा तो वह आप तीन छोड़ सकते हैं, जैसे कि यह दो जहां पर डला हुआ है, वहां पर दो डालना है, यह देखें, फिर मैं यहां पर एक बनाऊंगे, इस चैन में ए एक बनाऊंगे, यह देखें, दो बार एक एक बनाना हुआ, और फिर एक में दो बार बनाना है, हाप डबल कρούस, यह देखें, इस तरह से यह बन रहा है, दो पले, एक चेन में दो बनाया, हब डबल कुरूसिया, फिर एक एक किया, फिर दो बनाया, फिर एक एक किया, फिर इसमें दो किया, इस तरह से पूरा रोड हमें करना है, यह देखे, यह मेरा यह रोग कम्प्लिट हो गया, अब मैं यहाँ पे जॉइन कर रही हूँ, इस तरह से मनने जॉइन کر दिया अब यहां पर मैं फिर से तीन चेन ले रही हूं तीन है सारी दो चेन लूँगी और एक हाप डबल कुरूसिया करूंगी यह दक्या हाप डबल कुरूसिया करने पर फिर मैं यहां पर रेड कलर का जॉइन करूंगी कि इसमें रेड कलर जान करूंगी अगर आपको और बड़ा बनाना है तो आप बड़ा बना सकते हैं कि इसको थालपोस भी बना सकते हैं आप क्योंकि इसका रॉंड अगर आप और बड़ा करेंगे आप अपने साइज के कॉर्डिंग आप इसको बड़ा कर सकते हैं तो बड़ा करने के बाद आप इसको थालपोस भी बना सकते हैं ठीक है और यह जो डिजाइन है आप दो बार अश्टावेरी का डिजाइन दो बार आप डाल सकते हैं ठीक है तो वैसे और सुन्दर दिखेगा आप का थाल पॉस्ट तो यह अब मैं आगे बताती हूं का इस करना है तो यह अब यहां पर क्या करना है कि हमें इस में पांच वार डबल कुरूसिया करना है और ये जो धागा है मारा वाइट का और ये रेड का ये हम यहां पे दबाते हुए ले जाएंगे ठीक है तो एक ही चेन में हमें पाँच बार करना है ये रेड कलर से हाप डबल कुरूज और सॉरी डबल कुरूज ये देखें तीन बार हुआ ये चार और ये पाच ठीक है पाच करने के बाद फिर हमें ये वाइट कलर का इसमें डालना है ये वाइट कलर का डल गयाँ अब वाइट कलर डालने के बाद यहां पर फिर मैं दो हाप डबल क्रूसिय करूंगे वाइट कलर से हमें हाप डबल क्रूसिय करना है ठीक है यह दो हमें हाप डबल क्रूसिया वाइट से करना है और जब हम चेंज करने लगेंगे कलर तो पहले ही ये देख्यें ये पहले ही हमें red से करतें और ये धागे का ऐसे दबाते हुए जाएएँगे तो हमारा ये पीछ्छे ऐसे दिखेगा नहीं ठीक है तो फिर से अब मैं ये दो white की, white मैं half double crochet की और ये red double crochet की ठीक है तो अब दो करने के बाद फिर मैं इसमें पांच बार डबल ग्रोज़े करेंगे रेटर से दो तीन चार बात ठीक है पांच बार करने के बाद फिर यहां पर फिर सिर मैं वाइट कलर करेंगे वाइट कलर का कितना मैंने बताया था दो दो क्या बताया था हाप डबल करूज़े ठीक है हाप डबल करूज़े दो बर करना हमें एक और ही दो यह देखे मैं रेड से फिर इसको एसे वाइट वाले को गिरा दोंगी तो यह इस तरह से बनेगा ठेक है यह देखे मैंने क्या किया आप यह को ने क्या डबल कुरूसिया और ये दो वाइट से किया हम डबल कुरूसिया फिर पाच किया एक ही चेन में पाच करना ठीक है एक ही चेहन में हमें पाच बार करना है डबल कुरूसिया एक दो तीर चार और ये पाच अब वाइट वाले से मैं ये दोनों रेट को गिरा दूँगे ठीक है अब ऐसे ही हम पूरा रौंड करके आपको दिखाते हैं और आप भी बनाओ ठीक है ये देखे ये पूरा रौंड हो गया अब मैं इसको वाइट से ये रेड को ऐसे गिरा दूँगी ठीक है रेड को गिरा के फिर मैं इसको इसमें ऐसे मिला दूँगी ठीक है ये मैं मिला दी ओके अब मैं यहां पर क्या करूंगी अब मैं ग्रीन कलर अटेज करूंगी ग्रीन कलर से हमें अस्टावेरी का लिप बनाना है तो ग्रीन कलर को भी मैं इधर करूंगी पले वाइट से एक हाप डेवल करूंगी यहां ठीक है और इसको ग्रीन कलर से ऐसे नहीं का लेंगे यह देखिए ग्रीन कलर से लेके यह वाला से निकालने के बाद अब यहां पर क्या करना हमें यह देखिए सेवन टाइम करना हर चेन में एक यह हो गया दो हो गया और यह जो रेट वाला श्टावरी है और यह दोनों वाइट को और यह ग्रीन को हमें साथ लेके चलना है और यह ऐसे जाएगा यह रहा ऐसे एक चैन में डाला फिर दूसरे वाले चैन में डाला हमें गिराना नहीं है सबको ऐसे लेते जाना है ठीक है एक मिनट थोड़ा सा फसने लगता है कभी करना यह वाइट और ग्रीन दोनों में साथ लेके चलना है और यहां से ऐसे चैन में अंदर गया और यहां से धागा पर फसाया और यहां कीचा इसे गिराना नहीं हमें ठीक है सारे चैन में हम ऐसे ही करते जाएंगे यह दुखिया कि पाल यह पाच स्थावेरी बना पा यह रेट वाला बनाए था है तो फाच ओं में यह करक vaccinated वाले में करना हां में ठीक है यह करते होँ यह सारा हमारा हो गया UP ताइम और इसको यह सब को गिरा देंगे ठीक है फिर हम यह वाइट से एक बग गिराया फिर यह वाइट को लिए ठीक है यह ग्रीन को खेच लेंगे फिर यहां पर दो slipper स्टिच कर देंगे वाइट से दो स्लिप स्टिच हो गया है वाइट से ठीक है यह दो स्लिप स्टिच करने के बाद फिर हम यह ग्रीन वाले को यह जो मैंने स्लिप स्टिच किया नो वह ग्रीन से करना है इसको ग्रीन पर ही निकालना है यह ग्रीन है ठीक है अब फिर यहां पर है इसको हम देंगे एक देखें दो चैन यह तीन चैन यह चार चैन यह पाच यह चेन और यह साथ ठीक है यह साथ हमें करना है एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ यह हुआ अब साथो को हमें एक बार में गिराना है तो यह क्या होगा श्टावेरी का लिप बन जाएगा है यह pril बन गया अब इसको मैं वाइट से गरीन को घिरा देऊ है इसको खिच लेना है थाघे को ठीक कर यह कि अब फिर से यहां पे रहला है फिर मैं देड़ हमें आप कलर गर्शिप असथ करना और यह इसका हम सात लेते हुए बांथ कर जाएंगे यह दो यहां पर वाइट स्लिपर स्टिच करना है एक एरिये हैं अब फिर यहां पर लेंगे साथ, एक, दो, तेन, चार, पार, छे, यह, साथ, ठीक है, यह साथो को एक साथ गिरा दें, यह देखे, यहां पर भी वाइट से हमें फिर इसको निकालना है, ठीक है, तो ऐसे ही हमें यह पूरा रो करना है, यह देखे, यह स्टाबरी का सेब बन गया, यह देखे, ठीक है, अब यह पूरा रौंड आप ऐसे ही करो, यह देखें, यह मैंने पूरा रौंड लीप बना दिया है, अब मैं क्या करूंगे, गिरीन को कट कर दूंगे, गिरीन का अब यहां पर काम नहीं है, गिरीन को मैं हटा के, और सिर्फ वाइट कलर से मैं बनाओंगे, अब हम में क्या करना है यह जो यहां पर white color का है एक chain इसी में हमें साथ बार double crochet करना है यह जो chain है एक हमारा इसी में 7 time में double crochet करना है एक तो तो दो चार पार छे और एक साथ आप यह दूसरे कलर से भी बना सकते आपको जो कलर पर संदा बना सकते हैं अब यह मैंने साथ कर दिया यह लेफ को छोड़ते हुए फिर यहां पर देखें एक चेन हैं फिर मैं उसी चेन में साथ करूंगे तो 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 यह कितना हुआ है पाच यह यह साथ तो ऐसे हमें यह पूरा रॉंड बनाना है यह लेफ को छोड़के यह देखें यहां पर मैं छोड़ूंगे और यह जो चेन है उसमें साथ साथ डबल गुरू से करूंगे यह देखें यह जो चेन है इसमें फिस में सक तो यह पूरा रॉंड ऐसे ही बनाना है मैं बना के दिखाते लाँ का यह देखें यह पूरा रॉंड हो गया कंप्लेट अब मैं इसको यहां नीचे जाइंट कर दूंगे स्लिप अस्टिच करते हुए और यह धागे को काड़ दूंगे यह देखें यह कंप्लेट हो गया यह जो धागा एक दो निकला हुआ है उसको हम पीछे सिक्योर कर देंगे यह देखें हमारा यह कैसा आपको लगा कबस्ट आफ़ेड़ी कपस्टेंड है यह सारा यहां और असा स्टाब्बिक निकल लेंगे जाए धागा हम पीछे इसको अटएज़ कर लेंगे ले कि यह तो हमारा कपस्टेंड श्टावेरी कप स्टेंड तयार हो गया ठीक है तो आप जरूर इसको try करें और आप बनाएं इसको बहुत अच्छा लगता है बनाने में और देखने में भी बहुत अच्छा लगता है कितना प्यारा लग रहा है और इसका बड़ा भी बना सकते हैं इसका थालपोस बना सकते हैं इस डिजाइन में टेबलमेंट बना सकते हैं आपको जो इच्छा होगा बना सकते हैं इसको जाइंट करके ऐसे जाइंट करके थालपोस भी बना सकते हैं बड़ा सा इसको जाइंट क इतना प्यारा लग रहा हुमारा ओके फ्रेंड्स बाइ थैंक यू